हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome हमारे इस हॉट टॉपिक पे दोस्तों। और जैसा कि आपको मेरे पीछे दिखाई पड़ रहा है कि टॉपिक क्या है आज का दोस्तों, तो टॉपिक है India UK young professionals scheme दोस्तों। India UK young professional scheme दोस्तों। अब ये इस स्कीम में क्या है इसके बारे में बात करेंगे। पहली बार ये जो स्कीम है ये लॉन्च किया है uk गवर्नमेंट ने, न कि indian गवर्नमेंट ने। तो ये जो स्कीम है uk गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है भारत के बच्चों के लिए, भारत के बच्चे जो प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए इसे लॉन्च किया गया है दोस्तों। ठीक है, ध्यान देना। तो मैंने पहले ही बोल दिया ये uk गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है फॉर द indian प्रोफेशनल्स दोस्तों। क्या है पूरी स्कीम देखें यहाँ पर दोस्तों, लिखा हुआ है साफ साफ, the UK government recently launch the young professional scheme दोस्तों। यानी uk सरकार ने भारतवासियों के लिए, भारत के बच्चों के लिए, भारत के प्रोफेशनल्स के लिए young professional scheme दोस्तों लॉन्च किया है। अब स्कीम में क्या है दोस्तों, वो under the scheme Indian nationals यानी भारतीय नागरिक जिनकी एज कम से कम 18 साल हो या मैक्सिमम 30 साल हो, can live and work in the Britain for up to 2 years दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यानी कहने का मतलब ये है uk गवर्नमेंट जो है वो भारत वालों को मौका देना चाहते हैं, ऐसे बच्चे, ऐसे लोग जिनकी एज कम से कम 18 साल हो, 18 से लेकर 30 साल मैक्सिमम, तो वो uk में आ सकते हैं और यहाँ पे आकर अपना काम कर सकते हैं। देखो लिखा है कि 18 टू 13 इयर्स कैन लिव, यहाँ रह सकते हैं और काम कर सकते हैं in Britain for up to 2 years दोस्तों। और ये जो स्कीम है ये 2 साल के लिए, ध्यान दीजिएगा, तो ये 2 साल के लिए ये स्कीम जो है ये 2 इयर्स के लिए एप्लीकेबल है केवल, हाँ, यानी ये 2 साल के लिए आपके लिए एप्लीकेबल है। यानी कहने का मतलब दोस्तों ये 2 साल का वीजा आपको इसमें मिलेगा। नाम क्या है दोस्तों? UK India young professional scheme. ठीक दोस्तों, तो 18 से 30 साल के आप हो, अप्लाई कर दो, आप इंग्लैंड जा सकते हो आप, और वहां पर आप रह सकते हो, काम कर सकते हो अप टू 2 इयर्स दोस्तों। लेकिन इसमें कुछ और कंडीशन भी है जो आपको माननी पड़ेगी दोस्तों। कंडीशन क्या है देखिए, अबाउट द स्कीम. अब यहां पर हम पूरे डीप में बात करें दोस्तों। देखिए, to avail of the benefit of the scheme the person should be an Indian citizen दोस्तों, यानी आपको कम से कम भारतीय नागरिक होना पड़ेगा। ही और शुड बी बिटवीन, अच्छा आपकी एज, ही और शी, ही और she should be between 18 से 30 साल दोस्तों, यानी आपकी एज जो है वो 18 साल से लेकर 30 साल के बीच में होनी चाहिए। ठीक, should have at least 2350 pound in saving दोस्तों, और आपके पास कम से कम 2350 पाउंड होना चाहिए। आपके पास सेविंग में कम से कम 2350 पाउंड होना चाहिए, यानी कि आप भारतीय नागरिक होने चाहिए, आपकी एज 18 से 30 साल होनी चाहिए और आपके पास 2350 पाउंड होना चाहिए सेविंग में, तभी आप लोग एलिजिबल माने जाएंगे दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, Person entering through the scheme can set up the company दोस्तों, ठीक है। अच्छा, अगर मान लीजिए आप इस स्कीम के थ्रू, इस स्कीम के थ्रू इंग्लैंड में आते हो, वहाँ पे आप जॉब कर सकते हो, रह सकते हो, या आप वहाँ पर अपनी कंपनी भी स्टैब्लिश कर सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आप अपनी कंपनी स्टैब्लिश करते हो तो कुछ कंडीशंस उसमें है, ठीक है। However the equipment use in the company should not exceed 5000 pound दोस्तों। यानी आप अपनी कंपनी शुरू कर सकते हो, लेकिन कंपनी में जो इक्विपमेंट है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 5000 पाउंड के ही आप यूज कर सकते हो, उसके ऊपर नहीं, उसके ऊपर नहीं दोस्तों, ठीक है। ये कंडीशन लगा दी है। अब देखिए and such people can not hire employ, और आप किसी एम्प्लॉय को हायर नहीं कर सकते हो, यानी आप वन पर्सन कंपनी बन के काम कर सकते हो। कहने का ये है दोस्तों, आप कंपनी सेटअप कर सकते हो, लेकिन कंपनी में अगर आप कुछ बना रहे हो फॉर एग्जांपल, तो बनाने के लिए आपको इक्विपमेंट चाहिए होते हैं, तो इक्विपमेंट का मैक्सिमम प्राइस 5000 पाउंड होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं, और आप कोई एम्प्लॉय भी हायर नहीं कर सकते दोस्तों, ठीक है। The scheme is not for family members, ठीक, और ये स्कीम फैमिली मेंबर्स के लिए नहीं, ये स्कीम फैमिली मतलब, मतलब दोस्तों जैसे मान लीजिए आपको कोई भाई है, वो uk में रहता है, अब आप सोच रहे हो कि यार वो रहता है, चलो हम भी चलें स्कीम के थ्रू, तो अगर आप ये फैमिली निभाने के लिए आप जा रहे हो फॉर एग्जाम्पल वहां पे, तो आप नहीं आ सकते हो, ठीक है। People availing of the benefit of the scheme can not work as a sports person, ठीक है। अगर आप ये स्कीम लेकर इंग्लैंड में, अगर आप ये स्कीम में चुने जाते हो और आप इंग्लैंड में जाते हो uk में, तो वहां पर आप इस अपना profession as a sports person शुरू नहीं कर सकते हैं। ये भी एक कंडीशन आपको यहाँ पे दी गई दोस्तों। यहीं पर ये टॉपिक हमारा खत्म होता है। फिर से एक बार देख लीजिए कौन-कौन सी कंडीशन है गाइस, ठीक है। तो अभी रिसेंटली में uk गवर्नमेंट ने दोस्तों young India professional scheme launch किया है for the professionals of India दोस्तों। यानी अगर आपकी एज 18 से 30 साल है और आप इंग्लैंड में जाकर रहकर वहां पर काम करना चाहते हैं तो आपको 2 साल के लिए वीज़ा इस स्कीम में मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। अगर आप वहां पे जॉब करने गए हो तो ठीक है, अगर आपको अपना स्टार्टअप करना है, अगर आपको अपना बिजनेस करना है तो आप कर सकते हो, आप अपनी कंपनी में सेटअप कर सकते हो, लेकिन न तो आप किसी एम्प्लॉय को हायर कर सकते हो और न ही आपका जो इक्विपमेंट है वो पाँच हज़ार डॉलर से ऊपर, पाँच हज़ार पाउंड से ऊपर हो सकता है दोस्तों। लेकिन इस स्कीम में एलिजिबल होने के लिए आपको भारतीय नागरिक होना जरूरी है गाइस, आपकी एज 18 से 30 साल होनी जरूरी है और आपके पास सेविंग के नाम पर 2350 पाउंड भी होना चाहिए। ये सारे पॉइंट आप देख लें दोस्तों, बढ़िया इन्फॉर्मेशन है। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ पे यहाँ से बन सकते हैं जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। ना तो आप एम्प्लॉय हायर कर पाओगे और ये फैमिली मेंबर्स के लिए स्कीम नहीं है दोस्तों। People Availing of the benefit of the scheme can not work as a sports person, और आप एज ए स्पोर्ट्स पर्सन भी काम नहीं कर सकते। The scheme is not for the family members, ध्यान देना इसको, ठीक है। तो ये दोस्तों यहाँ पे टॉपिक हमारा खत्म होता है। कैसा लगा हमारा टॉपिक ये हमें प्लीज़ कमेंट में बताएं। आशा करते हैं कि आपको टॉपिक हमारा पसंद आएगा। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you so much, अपना ख्याल रखें दोस्तों। Thank you so much.